नमस्कार, मैं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9news। स्वागत है आप सभी का हमारे इस खास प्रोग्राम में। प्रोग्राम की शुरुआत इस वक्त की बड़ी खबर से। दरअसल अगर देखा जाए तो सचिन पायलट को राजस्थान कांग्रेस में बेहद ही मजबूत अब स्थिति मिलती नजर आ रही है। और तो और सोनिया और राहुल गांधी का साथ पाकर सचिन पायलट अब बेहद ज्यादा खुश नजर आ रहे हैं। हालांकि अगर देखा जाए राजस्थान कांग्रेस में जारी सियासी संग्राम पर पूरी नजर दिल्ली में बैठे-बैठे sonia gandhi रख रही थी, लेकिन अब स्थिति काफी ज्यादा अलग हो चुकी है, क्योंकि जिस हिसाब से देखा जाए तो गहलोत का मनमाना रवैया अब sonia gandhi को ना तो बर्दाश्त आ रहा है और ना ही sonia gandhi ये चाह रही हैं कि गहलोत इस तरह का काम करें। दरअसल राजस्थान कांग्रेस में जारी सियासी संकट का असर अब पार्टी पर दिखता नजर आ रहा है। यही वजह है कि sonia gandhi ने कुछ समय पहले कुमारी सैलजा को गहलोत से मिलने के लिए भेजा था और ये बता दिया था कि ashok gehlot आने वाले समय में कोई भी ऐसा कदम ना उठाएं जिससे पार्टी आलाकमान को बड़ा कदम उठाना पड़ जाए। हालांकि अगर बात करें तो फिलहाल सोनिया और राहुल गांधी का साथ पाकर सचिन पायलट काफी ज्यादा खुश है। सचिन पायलट को अब लगने लगा है कि कांग्रेस पार्टी आलाकमान अगर उनके साथ खड़ी है तो जाहिर सी बात है सचिन पायलट अब बड़ी जिम्मेदारी संभालने के लिए तैयार दिखते नजर आ रहे। लेकिन सचिन पायलट के रास्ते में अड़चन डालने का काम गहलोत ने अभी तक खूब किया है। ashok gehlot नहीं चाह रहे थे कि सचिन पायलट का राजनीतिक कद उनसे ज्यादा ऊपर हो। यही वजह है कि सचिन पायलट को पहले डिप्टी सीएम का पद मिला, उस पर भी ashok gehlot ने नाराजगी जताई। सचिन पायलट को काम नहीं करने दिया गया और सचिन पायलट ने अपने डिप्टी सीएम पद से इस्तीफा दे दिया। उसके बाद अगर बात करें प्रदेश अध्यक्ष की जिम्मेदारी भी छोड़ दी। लेकिन अब सचिन पायलट ने यह साबित कर दिया है कि वो आर पार की लड़ाई लड़कर रहेंगे और पीछे नहीं हटेंगे। ऐसे में सोनिया और राहुल का साथ पाकर तो सचिन और ज्यादा खुश हो रहे हैं। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।